ओम शांति। हम सभी ये जानते हैं कि हम किसमें हैं, हम मानव तन में हैं। अब जो मानव है उसकी तीन कैटेगरीज होती हैं, हम उनको तीन कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं। जैसे एक तो साधारण मनुष्य जो हम हैं, है ना, और उसके ऊपर होते हैं देवी देवता। आप ये भी देखते हैं कि देवी देवता भी वैसा ही शरीर होता है, वैसी ही रचना होती है, वैसे ही उनके अंग होते हैं। तो वो भी मनुष्य रूप में ही होते हैं, मनुष्य रूप जैसे होते हैं। और हम किताबों में पढ़ते हैं आसुरी मनुष्य, असुर, एक होता है सुर, सुर माने देवता, एक होता है असुर, असुर माने जिनको हम कहते हैं राक्षस। और बीच में जो है वो है साधारण मनुष्य, जो हम अपने आप को मानते हैं। मनुष्यों में भी जो हम कैटेगरी डिवाइड करते हैं, देखो हर मनुष्य की अपनी अपनी क्वालिटी होती है, वो मनुष्य की क्वालिटी नहीं आत्मा की क्वालिटी होती है। कई चीज़ें हम यूज़ करते हैं फ्रीक्वेंटली, लेकिन हम उसको समझने की कोशिश नहीं करते। अब आप देखिए मनुष्य में ही लीजिए, हम क्या यूज़ करते हैं, जैसे कई बार हम ऐसे बोलते हैं ना, संत आत्मा बोलते हैं, संत आत्मा, महान आत्मा, देव आत्मा। कई बार ऐसे भी बोलते हैं जो अच्छा नहीं होता है उसको बोलते हैं हम दुष्ट आत्मा, है ना। मतलब कि हम हर एक के पीछे आत्मा शब्द लगाते हैं। तो ये महान आत्मा, महात्मा, तो मतलब हर एक के पीछे आत्मा शब्द जरूर आ रहा है। और देवताओं के लिए हम बोलते हैं देवात्मा, तो वो भी आत्माएं हैं। तो हम सब आत्माएं हैं, लेकिन हम मनुष्य तन में हैं। और उन मनुष्य तन में देवता भी मनुष्य तन में आते हैं और हम सब भी मनुष्य तन में आते हैं। और जो जिनको हम असुर कहते हैं या राक्षस कहते हैं, उनकी भी जो शरीर की संरचना होती है वो भी मानव जैसी ही होती है। अब हम ये अंतर क्या है देवी देवताओं में और हम साधारण मनुष्यों में क्या अंतर है?
अब हमने देवात्मा कहा तो वो भी आत्मा, और हम साधारण मनुष्य वो भी हम क्या कहते हैं, संत आत्मा, महान आत्मा, इस तरह से हम यूज करते हैं। तो जो भी शरीर में है वो सब आत्माएं हैं, क्योंकि जो शरीर को चलाने वाली शक्ति है वो आत्मा है। लेकिन हम उनको डिफ्रेंशिएट करते हैं कि ये देव आत्मा है, ये संत आत्मा है, ये महान आत्मा है, ये असुर हिंसक कहते हैं ना, हिंस, हिंसा वाली आत्मा है, आत्मा शब्द लगाते हैं। तो ये क्वालिटी किसकी है? देह सबका एक जैसा होता है, उसके फंक्शन भी एक जैसे होते हैं, लेकिन क्वालिटी आत्मा को हम कहते हैं। आत्मा की अलग-अलग क्वालिटीज़ हैं। देवात्मा जो है तो उसमें क्या विशेषताएं होंगी कि वो उनका शरीर देवी देवताओं जैसा होता है, परफेक्ट होता है, सुंदर होता है, रमणीक होता है, उनके चेहरे पर संतुष्टता होती है और वो सदा हर्षित मुख होते हैं। उनके नैन भी लुभावने होते हैं जो साधारण मनुष्यों के नहीं होते। तो दोनों में अंतर क्या है? अंतर क्या है? आत्मा की क्वालिटी का। आत्मा के जो गुण होते हैं, अब जो देवी देवता होते हैं वो दैवी गुणों वाले होते हैं, उनके अंदर दैवी गुण होते हैं, उनके संस्कार दैवी संस्कार होते हैं, तो उनको हम देवी देवता कहते हैं, दैवी गुण वाली आत्मा। अब हम आत्माएं, जैसे हम साधारण मनुष्य हैं, हम साधारण मनुष्यों में भी श्रेष्ठ मनुष्य होते हैं, महान होते हैं, संत होते हैं और भी अलग-अलग कैटेगरीज के होते हैं। तो वो सब भी कैटेगरी हमारी आत्मा की क्वालिटी पर डिपेंड करती है। अब इसको समझाते हैं। जैसे सपोज आप कोई वाइट कपड़ा खरीदने जाते हैं, तो वाइट कपड़े में भी तो कई क्वालिटीज़ होती है ना, कई क्वालिटीज़ होती हैं, उसकी कई ब्रांड होती हैं। कोई वाइट कपड़ा खादी आश्रम से लोगे, कोई खादी, कोई रेमंड्स का वाइट कपड़ा लोगे, कोई ग्वालियर शूटिंग शर्टिंग का कपड़ा लोगे, तो है वाइट कपड़ा लेकिन उसकी क्वालिटी अलग-अलग है। ऐसे ही हम सब मनुष्य आत्माएं हैं, लेकिन डिफरेंट कहाँ है? हम एक दूसरे से डिफरेंट कहाँ हैं? आत्मा की क्वालिटी डिफरेंट है। जैसे कपड़े की क्वालिटी डिफरेंट है ना, है वो कपड़ा सफ़ेद ही कपड़ा है, लेकिन कोई ग्वालियर शूटिंग शर्टिंग का कपड़ा उसकी क्वालिटी अलग दिखाई देगी, रेमंड्स के कपड़े की क्वालिटी अलग होगी और खादी आश्रम की क्वालिटी अलग होगी। तो तीनों अलग अलग क्वालिटी के हैं ना, लेकिन कपड़ा है और वाइट कपड़ा है। ऐसे ही हम सब आत्माएं हैं, लेकिन हमारी क्वालिटी अलग अलग है। क्वालिटी किस सेंस में हम कहते हैं आत्मा की? हमारे गुणों की, हमारी हमारे अंदर जो शक्तियां हैं, हमारे अंदर जो गुण हैं, हमारे अंदर जो विशेषताएं हैं, जो संस्कार हैं, वो हम सबके डिफरेंट डिफरेंट होते हैं। अब आप देखिए, एक ही घर में आप ट्विंस को ले लीजिए, ट्विंस पैदा होते हैं, एक ही माँ बाप के बच्चे, एक ही माहौल में पले और एक ही समय पर पैदा हुए, लेकिन वो ट्विंस भी बड़े होके दोनों अलग-अलग होते हैं, उनकी अलग-अलग क्वालिटीज़ होती हैं। माहौल सब सेम है, पेरेंट्स भी सेम है, उनका जो पालन पोषण है वो भी एक जैसा ही हो रहा है, फिर भी बड़े होकर दोनों अलग-अलग होते हैं। हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं ये वो बच्चा है, ये वो बच्चा है। इसका मतलब है कि हमारी जो आत्मा, आत्मा तो अमर है ना, वो कभी मरती नहीं है। तो जब पिछले जन्म में वो आत्मा अलग अपने जन्म में कहीं अलग स्थान पर होगी और जो दूसरी आत्मा है वो अलग स्थान पर होगी, तो उसने अलग कर्म किए और दूसरी आत्मा ने अलग कर्म किए, तो दोनों डिफरेंट कैसे होती हैं? क्योंकि वो पिछले जन्मों में अलग-अलग स्थान से आई हैं, अलग-अलग घर से आई हैं, अलग-अलग कर्म करके आई हैं। भले इस इस जन्म में एक ही घर में है, लेकिन पीछे वाले जो संस्कार होते हैं वो भी कैरी फॉरवर्ड होते हैं और वो अगले जन्म में रिफ्लेक्ट होते हैं। तो दोनों अलग-अलग स्थान से आई हैं, अलग-अलग तरह के कर्म करके आई हैं, अलग-अलग उनकी जर्नी है, उनकी यात्रा अलग-अलग है। तो जब वो बड़े होते हैं तो उनमें अलग-अलग संस्कार इमर्ज होते हैं, दोनों डिफरेंट होते हैं। ट्विंस होते हुए भी दोनों डिफरेंट होते हैं, थोड़े आइडेंटिकल होते हैं, लेकिन फिर भी उनमें बेसिक जो क्वालिटीज़ होती हैं वो डिफरेंट होती हैं। बिकॉज़ आत्मा की अपनी एक यात्रा है, अपनी एक जर्नी है। तो हर आत्मा अपने अपने अलग-अलग तरीके से उसने जन्म लिया, अलग स्थान में रहा, अलग पालन पोषण हुआ, अलग उन्होंने जो भी कर्म किए, पीछे कोई आ, क्या कर्म करके आया, दूसरा किसी और रास्ते से, तो हर आत्मा की डिफरेंट जर्नी होती है और वो संस्कार जो है वो अगले जन्म में कैरी फॉरवर्ड होते हैं।
तो जब बच्चा बड़ा होता है तो वो जो संस्कार हैं, जब वो समझदार बनता है, उसमें विवेक आता है, बोलने की क्षमता होती है, लैंग्वेज सीख जाता है, तो धीरे धीरे उसके वो संस्कार भी इमर्ज होते हैं। सपोज दो ट्विंस हैं, मतलब ट्विंस हैं, एक पिछले जन्म में सिंगर हुआ, सिंगर था और एक स्पोर्ट्समैन था। तो जब वो बड़ा होगा तो एक को गाना गाना अच्छा लगेगा क्योंकि वो पिछले जन्म में सिंगर के संस्कार लेकर आया है। तो वो, और दूसरा वाले को स्पोर्ट्स में खेलने में रुचि होगी क्योंकि पिछले जन्म में उसका वो संस्कार बना हुआ है खेलने का। तो दोनों बड़े होकर अलग-अलग डायरेक्शन में चलते हैं। तो इससे सिद्ध होता है कि हर आत्मा की अपनी अपनी जर्नी है, अपनी यात्रा है। एक या एक की यात्रा ना मिले दूसरे से। अब हम कह रहे थे कि मानव जन्म, दैवी जन्म और आसुरी जन्म, ये ये हम कैसे डिस्टिंग्विश करते हैं? देवी देवताओं की हम पूजा करते हैं, हम साधारण मनुष्य है ना, जब मंदिर में जाते हैं तो देवी देवताओं की मूर्ति हमें कैसी दिखाई देती है? उनमें दैवी गुण झलकते हैं, उनमें सत्यता झलकती है, उनमें नम्रता झलकती है, उनमें मधुरता झलकती है। वो हर्षित मुख होते हैं और उनके नैन दिव्य दृष्टि वाले होते हैं, मतलब सबका, और उनका हाथ सदा क्या होता है, आशीर्वाद देते हुए। तो वो परफेक्ट गुण वाले होते हैं, वो गुणी होती हैं, गुणी आत्माएं होती हैं और वो शक्तिशाली भी होती हैं। तो जो आत्मा जैसी होती है उसको शरीर भी उसकी क्वालिटी, आत्मा की क्वालिटी के ऊपर मिलता है। कैसे कहते हैं ना, जैसा जैसा बीज होता है, जैसा बीज होगा वैसा ही पेड़ बनेगा, पौधा बनेगा। तो आत्मा भी बीज के समान है, बीज है। आत्मा से ही तो मनुष्य फिर शरीर मिलता है ना, तन मिलता है। तो अगर आत्मा दैवी गुण वाली है, परफेक्ट है और उसके पुण्य का खाता बहुत अच्छा है, पिछले जन्मों में अच्छे कर्म किए हैं, बहुतों का कल्याण किया है, ये संस्कार उसके अंदर है, नम्रता है, मधुरता है, सहनशीलता है, पंक्चुअलिटी है, ये सब जो संस्कार उनके अंदर होंगे तो जो उनका जो बॉडी स्ट्रक्चर का जो निर्माण होगा वो जैसे उसके आत्मा के अंदर से वाइब्रेशन निकलेंगे, वैसा ही उसका बॉडी स्ट्रक्चर बनेगा। तो देवी गुण वाली आत्मा को देवी देवताओं जैसा शरीर मिलता है और वो कितने अलौकिक रीति से श्रृंगारे हुए होते हैं। वो इतना श्रृंगार उनका क्यों होता है? क्योंकि उन्होंने अपने अच्छे कर्म कर कर के पुण्यों के खाते जमा किए हैं, लोगों का कल्याण किया है, विश्व की आत्माओं को कल्याण किया है और वो मूर्ति रूप में भी हम सबका कल्याण करते हैं। तभी हम उनके आगे जाके मत्था टेकते हैं, उनसे दुआएं मांगते हैं, अपनी मनोकामना पूरी करने के लिए उनसे कामना करते हैं, क्योंकि वो ऐसे हैं, वो देव आत्मा है, दैवी क्वालिटी वाली आत्मा है। तो अच्छा, ये हो गए देवी देवता। तो जैसा आत्मा होती है, जैसे गुण वाली आत्मा होती है, सतोगुणी आत्मा, देवी देवता जो होते हैं वो सतोगुणी होते हैं, उनमें सारे गुण होते हैं। और उसके बाद तो जैसी आत्मा वैसा ही उसको शरीर मिलता है। तो आप देखेंगे देवी देवताओं का शरीर एकदम अलौकिक, सुंदर और लुभावना होता है और वो पूरी तरह से श्रृंगारे हुए होते हैं, क्योंकि जिसके अंदर जो जो गुण होते हैं वैसे ही उन्हें वस्त्र और गहने मिलते हैं। तो हमारे कर्म से, हमारे गुणों से, हमारे पुण्य के खाते से आत्मा की क्वालिटी दी बेस्ट बन जाती है। तो जब वो अगला जन्म लेगी और उसको जो शरीर मिलेगा वो दैवी गुण वाला शरीर मिलेगा, जिनको हम देवी या देवता कहते हैं। अब हम तो वो सर्वश्रेष्ठ बेस्ट कैटेगरी या टॉप कैटेगरी होती है देवी देवता की, नंबर वन कैटेगरी। तो वो कैसे बने? अपने कर्मों से और गुणों से, और जो उनके अंदर शक्तियाँ, समझ, ज्ञान, सत्यता जो उनके अंदर है वो उनके शरीर के रूप में भी रिफ्लेक्ट होती है और वो पूरी तरह से श्रृंगारे हुए होते हैं। और जो दुनिया उनको मिलती है वो दुनिया भी परफेक्ट दुनिया मिलती है, वो भी आत्मा की क्वालिटी के ऊपर होती है। जैसी आत्मा वैसा ही उसको रहने का स्थान मिलेगा। आप दुनिया में भी देख लीजिए, कभी प्रेसिडेंट आएंगे तो प्रेसिडेंट को ऑर्डिनरी स्थान पर तो नहीं रखते हैं ना, नहीं ठहराते, वी आई वी वी आई पी स्थान पर ठहराते हैं। तो जैसी आत्मा होती है वैसा ही वस्त्र, वैसा ही स्थान, वैसी ही उनकी खान पान, सब कुछ अकॉर्डिंगली वैसे ही मिलता है। अब हम मनुष्य हैं, हम साधारण मनुष्य हैं। क्यों?
देवी देवता क्यों नहीं है? क्योंकि हमारे जो कर्म है इस समय, हमारी जो सोच है, हमारी सोच परफेक्ट तो नहीं है, ये सब हम सभी स्वीकारते हैं। हम अच्छा भी सोचते हैं तो कुछ गलत भी सोचते हैं। ऐसे ही हमसे जो कर्म होते हैं वो अच्छे भी होते हैं और बुरे भी होते हैं, तो हम साधारण मनुष्य की कैटेगरी में आते हैं। और फिर असुर जो हिंसक होते हैं, हिंसक वृत्ति वाले होते हैं, वो असुर कैटेगरी में आते हैं, तो उनका शरीर भी वैसा ही मिलता है। तो ये था बेसिक संरचना आत्मा की क्वालिटी के बारे में। ओम शांति।